हेलो दोस्तों, हमारी यूट्यूब चैनल ग्राम panchayat ki jankari में आप सभी का स्वागत है। आज के वीडियो में आपको ग्राम पंचायत चुनाव 2020 के रिजर्वेशन लिस्ट का जुड़ी कहने का मतलब आरक्षण सूची को लेकर बात करेंगे। सरकार द्वारा अभी तक कोई आरक्षण सूची को जारी नहीं किया गया है, पर अभी आपको पता होगा कि यूट्यूब और फेसबुक पर और अन्य किसी सोशल मीडियाओं पर भी आरक्षण सूची को लेकर बहुत ही हड़कंप मची हुई है। तो उसके बारे में पूरी जानकारी बताएंगे कि क्या सरकार द्वारा रिजर्वेशन जो लिस्ट जारी की गई है वो सत्य है या फिर किस राज्य में सरकार द्वारा रिजर्वेशन लिस्ट जारी कर दी गई है, निर्वाचन आयोग का क्या कहना है, सभी प्रकार की जानकारी आपको देंगे इस वीडियो में। तो अंत तक बनिए रहेगा, जिससे आपको वीडियो में बताई जाने वाले हर बात आपको समझ आ सके। तो पहली बात, सरकार द्वारा क्या रिजर्वेशन लिस्ट बना दी गई है? तो हाँ, सरकार द्वारा रिजर्वेशन लिस्ट बना दी गई है। तो सरकार द्वारा क्या अपलोड कर दी गई है? तो नहीं, सरकार द्वारा अभी तक रिजर्वेशन लिस्ट अपलोड नहीं की गई है। सरकार की यहाँ पर बात होती है निर्वाचन आयोग की। तो निर्वाचन आयोग द्वारा अभी तक रिजर्वेशन लिस्ट अपलोड नहीं की गई है। क्या यूट्यूब पर अपलोड होने वाली जो रोज़ की you reservation लिस्ट कहने का मतलब आरक्षण सूची अपलोड की गई है, अपलोड की गई है, जो बातें आ रही हैं सामने, जो अभी वही बहुत ही सर्च में चल रही है, तो क्या वो सत्य है? तो वो सत्य नहीं है। सरकार द्वारा अभी किसी भी राज्य में रिजर्वेशन लिस्ट अपलोड नहीं की गई है, कहे वह ग्राम प्रधान की हो, ग्राम कहने का मतलब ग्राम पंच की हो या जिला पंचायत अध्यक्ष की हो, किसी भी चुनाव में किसी भी उम्मीदवारों के लिए कोई भी रिजर्वेशन लिस्ट अपलोड नहीं की गई है। फिर भी अगर अभी अधिक जानकारी चाहते हैं तो आप निर्वाचन आयोग की अपनी खुद की साइट पर जाकर, निर्वाचन आयोग की जो साइट होती है वहाँ पर जाकर चेक कर सकते हैं। अगर आप 2015 के चुनाव की रिजर्वेशन लिस्ट देखना चाहते हैं तो आप S E E dot U P dot C dot in पर जाकर क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप एस ई ई अपने डॉट फिर अपने राज्य का नाम के दो तीन अक्षर लगाकर उसके बाद फिर डॉट लगाकर फिर निक लगाकर फिर इन कर सकते हैं, जिससे आपको अपने राज्य की रिजर्वेशन लिस्ट से जुड़ी जानकारी मिल जाएगी। अगर अभी भी आपको ये जानकारी समझ में नहीं आती होगी तो आप हमारे कमेंट बॉक्स के नीचे कमेंट कर दीजिएगा। और आपको पूरी बता दें, फर्जी कामों में अपना ध्यान न लगाएं, साथ ही अभी अपने जो चुनाव के प्रचार है उसमें ज़्यादा ध्यान दें और लोगों को अपनी ओर आकर्षित करें जिससे आपको वोट दे सके, और दस्तावेज़ों को पूर्णतः तैयार करके रखें और ज़्यादा परेशान ना हो। सभी उम्मीदवारों को मेरे ओर से उनको जीतने के लिए पहले से आपको मुबारकबाद कहता हूँ और आपको आ, पहले से ही धन्यवाद देता हूँ।